सहाब, हमें ये पता चला कि… रानी पर किसी ने हामला किया आपको कैसे पता चला? संगीता से हमें पता चला ओ, आईसी लेकिन ये नियूज बाहर नहीं जानी चाहिए थी नहीं, सैर, हम नहीं किसी को बताएंगे प्लीज, मत बताइए आखिरकार ये हमारी क्रेडिबिलिटी का सवाल है आपकी क्रेडिबिलिटी मतलब मतलब हमने चो सुना है वो सही है क्या रानी सर्देसाय ने ऐसी कंपलेंट तो की है और इन्विस्टिगेशन भी चल रहा है लेकिन अभी कुछ नहीं बता सकते इसलिए हम चाहा रहे थे कि ये खबर बाहर ना पहुंचे वरना मीडिया वाले राई का पहाड बनाएंगे ने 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 मतलब ऐसे ब्रेकिंग न्यूस बनाने का हमारा भे कोई रादा नहीं है हम बस ये जानना चाहते हैं कि क्या आपको वाकई में लगता है कि ऐसा कुछ हुआ भी होगा देखिए इंपॉसिबल ऐसी कोई चीज नहीं है वैसालों से इसी डिपार्टमेंट में काम कर रहा हूं इसलिए गुनहा और गुनहेकार के बारे में मुझे अच्छा एक्सपीरियंस है इसलिए हम किसी पर भी विश्वास नहीं करते हां मतलब ये भी सच ही है कि कुछ भी इंपॉसिबल नहीं है ये भी हो सकता है और अगर रानी नाटा कर रही हो तो फिर तो इसका बहुत गहरा नतीजा होगा नहीं मतलब वो धननजा भाया की केस से आपका ध्यान भटकाना चाहती हो या फिर कोई दूसरा कारण हो सकता है ये भी पता चल जाएगा नहीं मतलब आपको भी ये लगता है कि ऐसा हुआ होगा हम सारी पॉसिबलिटीज के बारे में सोचते हैं नहीं पर मतलब रानी नहीं धननजा भाया का खोन किया है ये शक भी आपको जायस लगता है ना इसमें ना मानने जैसे कोई बात नहीं है बस हमारे पास सुबूत नहीं है जैसे आप उन पर इल्जाम लगा रही हैं वैसे उन्होंने भी आप पर इल्जाम लगाया हैं यह आप जानती हैं ना? इसलिए जब तक सुबुत हाथ नहीं लग जाते तब तक हम कोई स्टेट्मेंट नहीं करते नहीं पर साहब अब तो बहुत दिन हो गए हैं हाँ, मैं मानता हूँ पर एक बात याद रखिएगा कि धननजे जी का खून बस ये एक ही घटना नहीं घटी है उसके बाद पटवर्धन और विकी का भी खून हुआ है और इस इन्विस्टिगेशन में भी हमारा वक्त लगा है पर इसमें जरूरी सुराग हमारे हाथ लगे हैं और मुझे यकीन है कि मेरी टीम जल्द से जल्द ये केस सॉल कर लेगी मतलब अगर कुछ जरूरी होगा तो मैं जरूर आपको बताऊंगा और एक बात सर हमें ऐसा लगता है मतलब हमारा अंदाजा है कि रानी का जो ड्राइवर है ना तिवारी उसके पास से जरूर हमें कोई सबूत मिल सकता है तिवारी हमारी लिस्ट में बहुत जरूरी संदीग्त है उससे दोबारा पूछता चोगी थैंक यू सेर वेलकम चलते हैं जी नेहा कैसी है? ठीक है गलत फहमी दूर हो गई उसकी नहीं अभी तक नहीं? छोटी है छोटी लड़कियों में मेचॉरिटी कम होती है आप समझतारी दिखाईए अब मैं चलू चाहो तो हम तीनों कहीं मिलते हैं मिस्स सर्देशाई आप प्लीज मेरी परसनल लाइफ में इंटरफेर मत कीजिए और इससे ज़्यादा साफ साफ बोलने पर मुझे मजबूर भी मत कीजिए ठीक है सिर्फ एक बात आपकी की हुई रिक्वेस्ट मुझे मन्जूर है ये याद रखिएगा आपकी कीजिए हेलो हेलो जी मीरा मैडम संगीता क्या तुम तेवारी से एक बार बात करो कि मैं उससे कहो कि एक बार हमसे मिले अगर मिलनी पा रहा हो तो कम से कम एक कॉल करे मैं फोन पर उससे बात कर लोगी ठीक है मैडम लेकिन मैडम अगर उसने सीधा रानी मैडम से जाकर कह दिया तो आपको फोन करने की बजाए तुम्हें यकीन है तिवारी ऐसा कर पाएगा? नहीं, ऐसा लगता तो नहीं है तो उससे कहो ना प्लीज, वो एक बार हमसे बात करें ठीक है, रखती हूँ फोन देखते हैं, क्या होता है तिवारी जी? हाँ मैडम क्या हुआ? कुछ नहीं है, मुझे लगा कि मैडम है मैडम आपको तिवारी जी करके बुलाती है क्या? हाँ, वो भी है क्या हुआ? तुम ऐसे क्यों बैठे हो? क्या बताऊं, संगीता जी? क्या हुआ? मैडम कुछ वापस से बोली क्या तुमको? अब तो आदत सी पड़ गई है तुम क्यों इतना गाली खाते हो? नौकरी छोड़के चले क्यों नहीं जाते? नहीं, मैं रहने दीजी तिवारी जी आप मुझे सब कुछ बताओ मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगी ऐसी बात नहीं है, संगीता जी मैं बहुत डर गया हूँ क्यों? वो पुलीस आती है ना बार बार हाँ तो फिर तो मुझे डर लगता है तुमको काई को डर लगता है हमने कुछ नहीं किया है ना फिर डरने की जरूरत ही नहीं है मुझे तो आजकल मैडम से भी डर लगता है वो तो है मैडम कुछ भी कर सकती है आजकल तो रातों में नीन भी नहीं आती सोते हुए भी लगता है कि आँख खुली है और जब आँख खुलती है तो लगता है मैं लॉक अब में बंधू तिवारी जी ऐसा कुछ भी नहीं होगा ये बड़े लोग है संगीता जी हमें फसाएंगे और हमें पता भी नहीं चलेगा अब क्या करें क्या ना करें कुछ समझ नहीं आता तिवारी जी आप मीरा मैडम से बात करो देखो मैडम और मीरा मैडम के बीच जगड़ा है लेकिन मीरा मैडम और गायत्री मैडम मेरे से जूटने ही बोलेंगे उनको लगता है कि ये सब कुछ मैडम नहीं किया है ऐसा हो सकता है न? तुम्हें पता है कुछ? तुम तो हमेशा उनके साथ रहते हो हम कुछ नहीं जानते तो यही मीरा मैडम को जाके बोलो पुलिस को भी यही लगता है कि तुम सब कुछ जानते हो वो उनकी गलत फैमी है तुम एक बार मीरा मैडम से बात करो वो बहुत अच्छी है वो तुमको बताएंगी कि क्या करना है तुम उनकी सुनना, हाँ, बहुत अच्छी हैं वो हालो, नेहा, बोलिये, कैसी हो, मैं ठीक हूँ, अरे वा, मतलब जगडा खत्म हो गया, जगडा, किस से, अरे, तुम्हारे और आजे, मिस्टर आजे की बीच गलत फेमिया थी, ना, अच्छा वो, ऐसी तो कोई बड़ी बात नहीं थी, इस इट, हम, कब का सॉल्व हो गया वो सब, पर, मिस्टर आजे, और हाँ, हम दोनों जल्दी एंगेजमेंट करने वाले हैं, वाँ, ताट्स ग्रेट न्यूस, कभी कर रहे हैं एंगेजमेंट, मुझे इंविटेशन देना भूलना मत, नहीं, आपको बिल्कुल भी नहीं ब बहुत बुरा किया आपने आजे के साथ, उसे फसाया, तो अब इसके आगे, आजे से दूर रहिए, समझ गई ना, मिस्सिस राणी सर्दिसाई? अब तक नहीं आया, त्यवारी, आएगा नहीं वो देखो, आग Bradley, मैठम, मुझे यहां आते हुए, किसी ने देख लिया होगा ना, कुछ नहीं होगा, त्यवारी. नमस्ते, मैठम, नमस्ते, कैसे हूँ, हम, ठीक है, मैठम, त्यवारी तूमसे खुछ बात करनी थी, संगीदा जी बोल रही थी कि आप बात करने वाली हैं तिवारी हम जानते हैं धनेंजा भाया को किसने मारा है और जिसने धनेंजा भाया को मारा है उसी ने विक्की और पडवर्दन जी को भी मारा है क्या आप जानते इसके बारे में हम हां आप ही मतलब आप हमेशा रानी के सा हाँ लेकिन मैडम हम कुछ नहीं जानते तुमने कुछ तो सुना होगा कुछ तो देखा होगा तीवारी भरोसा रखा है तोड़ना नहीं दुबारा अगर मैडम के दर्वाजे के बाहर दिखाई ती है तो सुन्मी टैंक में डुबोकर मार तूगा तुम्हें सच पता देना च तिवारी इसलिए हम बोल रहे हैं तुम पुलिस को सब बता दो आपको तो पता है रानी कितने खतरनाक है और आपको भी बच के रहना पड़ेगा मैडम हम गरीब आदमी है हम खुद अपनी रक्षा नहीं कर सकते देखो मैं बात करूंगी अज़ा ठाकुर से तुम्हें दो बस मैडम अब हमें जाना होगा तिवारी प्लीज मैडम बस से जाना है ना तो टाइम लगेगा और मैडम को शक हो गया तो हम तुमको पैसे देंगे फिलाल यह रखो तिवारी तुमने धरंजा भीया का नमक खाया है नमक हरामी मत करो ठीक है मैडम अब हम चलते हैं बागी बात बाद में करेंगे नमस्ते आसा नहीं है इन जैसे लोगों से इस तरह से छुपकर बात करनी पड़ेगी यह जंदगी मैं नहीं सोचा था इसकी वज़ा रानी है एक गंदी मचली पूरा तालाब खराब करती है कुछ जैसे ही हो रहा है रानी रानी मैंने अभी संगीता और तिवारी को बात करते हुए देखा तो फिर? तो फिर क्या वो दुनों बात कर रहे थे एक दूसरे से शरत संगीता और तिवारी एक ही घर में काम करते हैं तो वो एक दूसरे के रानी ये बाते वैसी नहीं थी रानी मैं मामूली बाते और गंभीर चर्चा के फर्क को समझ सकता हूँ क्या कहना चाहते हो तुम फिलहाल तिवारी डरा हुआ है हद से ज़्यादा डरा हुआ उसे हमारा साथ देने का पच्टावा हो रहा है ऐसे में कोई भी उसे अपने जाल में फसा सकता है पर संगीता तो अरे संगीता नहीं पर संगीता के थ्रू मीरा और गायत्री मैं दूर था इसलिए ज़्यादा कुछ सुन नहीं पाया पर जरूर कोई गंभीर चर्चा हो रही थी रानी मुझे शक हो रहा है हमें इस तिवारी से संभल कर रहना होगा इसमें अगर मूँ खूल दिया तो समझो हम लोग गए काम से फिलहाल तिवारी डरा हुआ है हद से ज़्यादा डरा हुआ ऐसे में कोई भी उसे अपने जाल में भसा सकता है हुआ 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 है हलो हलो अजय हां बोलो नेहा बिजी हो क्या नहीं बाइक पर था बोलो अम क्या हम अभी मिल सकते हैं अभी हां थोड़ी देर के लिए नहा मुझे भी घर जाना था क्या हम बाद में मिल सकते हैं प्लीज आजय पर बस थोड़ी देर अगर तुम घर आ जाते तो तो क्यों ने कोई प्रॉब्लम नहीं है बस थोड़ी से बात करनी थी नेहाम कल मिलते अभी मेरा घर जाना ज़रूरी है अजय प्लीज बस थोड़ी देर अरे नेहाम हलो अजय नेहा की मम्मा बोल रही हूँ हाँ मम्मा बोली तुम्हारे पास कुछ वक्त हो तो यहां आ सकते हो मम्मा अक्चलि मुझे घर जाना है हाँ घर तो तुम जाओगे ही बिटा पर थोड़ी देर आओना हमें कुछ बात करनी है तुमसे अक्चलि मेरी आई मैं उन्हें फोन करके बता दूंगी तुम यहां हो यह पता चलने पर उन्हें टेंशन नहीं होगी तुम आजाओ हमें एक साथ खाना खाएंगे ओके ने ने खाना नहीं खाऊंगा ठीक है खाना मत खाओ पर एक बार आतो जाओ मुझे बात करनी है ठीक है आतो ठीक है आजा समझी इस तरह से बुलाया जाता है अब सीख लो ये सब आ रहा है वो राणी तीवारी आ रहा है देखो तो कैसे चोर की तरह आ रहा है अब ही पता चल जाएगा कि कहां किया था ये संगीता कहां गई वो अंदर किचन में है उसे आउट हाउस में भेज दो इतनी जल्दी जाने के लिए क्यूं कह रहे है वो मुझे पूछेगी तो कुछ भी बता दो उसे बे अकल कहीं कि तीवारी के साथ बात करते वक्त वो मुझे वहाँ नहीं चाहिए ठीक है मैं बोलता हूँ उसको और सुनो उसे यकिन हूँ वही कहना शक नहीं होना चाहिए हाँ रानी और एक बर वो चली गई तो उसका गिरेवान पकड़ के सामने लाओ से अज अगर इसने कुछ उल्टी सीदी हरकत की होगी न तो इसकी तो खैर नहीं अरे आओ आओ अजे बेठो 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 बिटा क्या लोगे तुम चाहे या कॉफी मैं पानी लेकर आती हूँ जाओ बहुत भागदौर करनी पड़ी न तुम्हें पर हमें इंसान सामने हो तो बाते करने का मजबा आता है त्यांक यो अच्छा आजे काम केसे चल रहा है चल रहे है लूड हममसीं की बात करें प्लीज वरना आजे को देर हो जाएग़ आजे बिटा, अच्छा हुआ कि तुम दोनों की लडाई खत्म हो गई मैं खुश हूँ हाँ आजे, और प्लीज, अब एक दूसरे के बीच ऐसी गलत फिहमिया वापस बढ़ने मत देना अरे कपल्स के बीच लडाईया तो होती ही है मेरा तो कहना है कि लडाईया होना जरूरी है, जिससे एक दूसरे को अच्छे से समझ पाते हैं इससे प्यार बढ़ता है, पर लडाईया छोटी-छोटी हो आजे, अब तुम्हें एक दूसरे को समझना होगा बेटा हाँ अच्छा तो इंगेजमेंट कब करनी है, तुम्हारी क्या प्लानिंग है, बताओ अजे, हम एक जवान बेटी के माँ पिता है इंगेजमेंट के लिए ज़्यादा देर नहीं रुख सकेंगे, इसलिए बार-बार कह रहे हैं हाँ, इंगेजमेंट कब करोगे, बताओ ना अजे, कुछ बोल क्यू नहीं रहे हो संगीता, क्या, तुम्हारा काम खत्म हो गया, नहीं अब तक नहीं, और किती दिर लगेगी, 15-20 मिनिट तो लगेगी, अरे 15-20 मिनिट क्या, तुम जाओ, जाओ जल्दी यहां से, कहां, अरे आउट हाउस में और कहां जाओगी, अरे पर क्यू, मैडम गुसा करेंगी, उपर वाले कमरे में एक लाइट खराब हो गई है, मुझे मेन स्विच को आफ करके, हर एक बल्ब को चेक करना है, इसलिए तुम जाओ, जल्दी करो, अभी, तो अभी यह काम मैं दिन में करूं क्या, हां, अरे क्या हां, हां, हां करी, मुझे भी करना है काम, यह तो घाएंगी, मैडम को उस सब पता है, मैंने उन्हें बता गई, तुम जाओ, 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 अरे, तुम जाओ निया, यहां से, जाओ प्या है, क्या शरत, ममा, हमें थोड़ा रुकना होगा अरे अजय, बार बार एक ही बात मत दोराओ, हम अलरेड़ी इसके बारे में बात कर चुके हैं अब रुकने की क्या वज़ा है? नहीं, ऐसा नहीं है, लेकिन हमें सच में थोड़ा रुकना होगा पर क्यों? आई की तबिया ठीक नहीं है अरे हाँ, हम भी जानते हैं, पर वो तब तक ठीक हो जाएंगी, बल क्योंने होना ही पड़ेगा नहीं, बात कुछ और है ममा अग्चली, आई के ब्लड टेस्ट रिपोर्ट्स आये हैं, और डॉक्टर ने कहा कि अग्चली, उनके रिपोर्ट्स में प्रॉब्लम है, मतलब, आई के बलड में प्लॉट्स डिटेक्ट हुए हैं, और डॉक्टर कह रहें कि ऑप्रेशन करना होगा, जल से जल, और ऑप्रेशन होने के बाद, उनका बहुत ध्यान रखना होगा, पर अजय तुमने, क्या किसी स्पेशलिस को दिखाया है, बेटा, वही तो, हाँ, तो कब है ऑप्रेशन, अब पैसो का इंतजाम होते ही, ऑप्रेशन जल से जल करवा लेंगे, कितना खर्चोंग ऑप्रेशन में, चार लाख, चल, आजा, आओ तिवारी, कैसे हो, मैं ठीक हूँ मैडम, काम कैसे चल रहा है, जी मैडम, मैडम आप जो कह रही है, मैं वही करने की कोशिश कर रहा हूँ, हाँ, जो आपने पता दिया था, बहा पर कोई नहीं रहता मैडम, मैंने आपको पहले भी बताया था, आपकी गसा मैडम, मैंने छुट्टी मिल जाती तो अच्छा रहता. किस लिए चाहिए तुम्हें छुट्टी? मैडम, घर को जाना चाहता हूँ. किसके घर? मैडम, अपने घर. कहां है तुम्हारा घर? मैडम, यूपी में. याददाश्ट कमजोर होगी ये तुम्हारी तिवारी. तुम्हारा घर यूपी में थोड़ी ना है? मुम्बई में है? नहीं, मैडम. अरे? आज गया थे ना तुम वहाँ पर? नहीं, मैडम, मैं कब गया? मैंने देखा तिवारी तुम्हें. बड़े सजधच के गया थे. तुम्हारी बीबी को बताना पड़ेगा तिवारी. वो बिचारी इतना इंतजार कर रहे है तुम्हारा और तुम यहाँ पर गुलचरे उड़ा रहे हो? नहीं, मैडम, मैं कहीं नहीं गया. तिवारी, तुम गय थे. नहीं, मैडम, मैं नहीं गया थे. नहीं मैडम मैं तो घर नहीं गया थे नहीं मैडम तीवारी सच कहूं मैं सच बता रहा हूं मैं कहीं नहीं गया थे नहीं मैडम हां गय थे नहीं मैडम मैं सच बता रहा हूं तो किसके घर गय थे किसी के घर नहीं गया मैडम तीवारी तुम अपनी गर्फेंड के घर गय थे कि नहीं नहीं माडम मैं तो मीरा माडम को मिलने क्या कहा तुम ने मैंने कुछ ठीक से सुना नहीं किसके घर गए थे माडम मैं मीरा माडम और गायतरी माडम से मिलने सीधे घड़े रहे मीरा और गायतरी से मिलने गए थे तुम कि आज तक मैं तुम्हें सबसे प्रोटेक्ट करते आई पुलीस से हमेशा तुम्हें बचाते आई तुम्हें जितने पैसे चाहिए उतने दिये और तुम उस मीरा से मिलने गए थे गलती होगे मैड़ा माफ कर दो बहुत बड़ी गलती हुई तीवारी और अभी इसकी सजा त जिन्दा रहना चाहते हो तीवारी अपने घरवालों को भी जिन्दा देखना चाहते हो तो फिर सच बता दो ना मीरा मैड़म और गायतरी मैडम के पास गए थे या नहीं? नहीं, मैडम. तिवारी सच कहो, वरना मैं तुम्हें? हाँ, मैडम. उन्होंने पुलाया था. कॉल किया था तुम्हें? नहीं, मैडम. तो फिर? मैडम, गलती हो गए. जाने दो, दोबारा से नहीं जाओंगा आगे. शरत, इसके मरने के बाद इसके घरवालों को मत बताना. इसकी बॉड़ी सटने दो जरा. और करने दो घरवालों को इंतजार. नहीं, मैडम. उन्होंने बुलाया था? नहीं, मैडम. फिर कॉल आया था उनका. उन्होंने बुलाया था. फिर क्या हुआ? वो, मैं. जल्दी बुताओ. वर्ना तुम्हारी जान जाए कि तुम्हारे घरवालों को पता बे नहीं चलेगा, समझ गए? तिवारी? क्यों दूसरों के लिए अपनी जान जोखें में डाल रहे हो तुम्हा? उन्होंने कॉल किया था? मैडम, उन्होंने संदेशा भिजवाया था. किसके हाथ हो? मैडम, वो संगीता के. मैडम, मैं बहुत डर गया था. मुझे ये सब छोड़के गाव जाना था. संगीता को पता चला कि मुझे कुछ टेंशन है, तो उसने बार बार पूछा. तो मैडम मैंने उसे बता दिया. क्या बता दिया? मैडम, यही कि मैं बहुत ठर गया हूँ. और उनने बोला कि तुम मेरा मैडम से बात करो या तो उनसे मिलो. वो, वो बोली कि मेरा मैडम तुमारी हेल्प करेंगी. हेल्प? क्या हेल्प के उसने? मैडम, मेरी जादा बात नहीं हुई. मैंने उनको कुछ नहीं बताया. सच में? आहां, जी. तिवारी, सच बताओ. मैडम, मैं सच बोल रहा हूँ. मैंने उनको कुछ नहीं बताया. और ये जूट हुआ तो? मै, मैडम. पुलीस तुम्हारी छानबिन करती रहेगी. पर मैं तुम्हें जिन्दा गाड़ दूँगी. तुम्हारा और तुम्हारे घरवानों का नामों निशान मिटा दूँगी, मैं समझे? मैं सच बोल रहा हूँ. मैंने कुछ नहीं बताया. इस पर विश्वास मत करो, इसे उड़ा दो. ने, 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 मैडम. मैंडम, मैं तु सिफ यह देखने गया था, कि वो क्या बोलती है. उन्होंने पैसे दिये तुम्हें? नहीं. नहीं, मैडम. मुझे माफ कर दो, मैडम. दोबारा से ऐसी गल्ती कभी नहीं करूँगा. मैं बादा करता हूँ. उनको फिर अपना कभी मुझे नहीं दिखाऊंगा. मैडम, मैं गाओ जाना चाहता हूँ. मेरे बाल बच्चे मेरा इंतजार कर रहे हैं गाओं में. मैडम, प्लीज मुझे छोड़ दीजे. मत मारिये मुझे, मैडम. प्लीज. जाओ. रानी? जाओ, तिवारी. रानी, ये क्या कर रहे हो तुम? शरद रुको. तिवारी, तुम्हें जिन्दा रहना है, ना? तो अपना मुझे बंद रखना. और अब जब तक मैं न कहूँ, तुम इस घर के बाहर एक कदम भी नहीं रखोगे. जी, मैडम. जाओ. तिवारी ने कुछ नहीं बताया. एक बार बुलाने पर मिलने आया, यही बहुत बड़ी बात है. मैं भी तो वही कह रहे हूँ कि मुझे उसकी कोई बात समझ नहीं आ रही. मतलब? मतलब, वो बोलेगा, नहीं बोलेगा, कुछ समझ नहीं आ रहा. अच्छा, दीवी, अगर तिवारी गुणा में खुछ शामिल होगा, तो शायद वो कुछ नहीं बताएगा. मैं भी तो वही कह रहे हूँ कि वो रानी से डरता है, ना? हाँ. हाँ, तो हम उसके इसी डर का इस्तिमाल करेंगे. मतलब, उस तिवारी को और डराएंगे. अरे, पुलीस कैसे तुम्हें ढून रही है, रानी से तुम्हें कैसे धोका है, ये बात उसे बार-बार बताएंगे. मीरा, वो पहले ही कितना डरा हुआ है. अरे, लेकिन गाहितरी भावी ये सब तो करना ही पड़ता है. हमेशा अच्छे बने रहने से कुछ नहीं मिलता, कभी-कभी चालबाजी भी करनी पड़ती है. और वैसे भी, हम जो कुछ भी कर रहे हैं, अच्छे के लिए ही कर रहे हैं. अच्छा, मीरा, तुम क्या कहती हो, तीवारी को पुलिस से बात करने के लिए कह दे? जो इंसान हमसे बात करने में इतना डर रहा हो, मुझी नहीं लगता वो पुलिस के सामने बोल पाएगा. अच्छा, अगर हम उसे पैसे दे तो? पैसे तो वो ले ही गया, पर सिर्फ पैसो से बात नहीं बनेगी. अच्छा, तीवारी, मतलब सरकारी गवा तो बन सकता है, न? हाँ यह हो सकता है हम उसे यह बताएंगे कि तुम सरकारी गवा बन सकते हो बस पुलीस के सामने सरेंडर हो जाओ और उन्हें सब सच बता दो पर क्या वो मान जाएगा देखिये भावी वो भी इस केस से पीछा चुडाना चाहता है बार बार कह रहा था कि मैं बीवी बच्चो वाला आदमी हूं हम उससे कहेंगे कि पुलीस उसे और उसकी फैमली को प्रोटेक्शन देगी पुलीस उसे सरकारी गवा तो बना लेगी ना बन प्रोटेक्शन देने की बाद भी कर लेंगे है ना ठीक है बात करके देखते हैं और उस संगीता से भी कह देंगे कि जरा उसे फोर्स करें अजे ए अजे इतना अंधेर है क्यों यहां पर अचाची अरे ओ चाची अब अंधेरे में क्यों सो रही है चाची क्या हो अचाची कुछ नहीं सिर्दर्द कर रहा है थोड़ा ज़रा देखो तो इनको बुखार नहीं है अरे यह क्या इनका बदन कैसे तप रहा है अरे बता नहीं शाम को तो ठीक थी बिल्कुल।। चाची पने दवाया नहीं लेती लिया था। फिर। ऐसे आचानक आपको भुखार कैसे आगया। किया हो चाची, कि भी आफ ठीक नहीं हें क्या। आजे, super- वो. लोगा कि याद हुआए यह desert सो लlish चिंदा। Μत कीजिए यह फोन कर रहे हैं अुझे यह फोन नहीं हो तो फिर अभी आप चिंदा मत कीजिए मं देखता हूं कि इसा के टिर धा लुका टिवारी जी हाँ क्या हुआ बाल बाल बज़के संगीता जी आज हम मैडम ने तो जान से ही मार दिया होता तुमने उनको बताया नहीं मेरा मैडम क्या बोली वो तो बहुत कुछ बोली पर हम बहुत डर गये थे संगीता जी हमने उनको भी कुछ नहीं बताया तिवारी जी, अब ऐसा क्यों करते हो? क्योंकि मैडम हमें मार दालेंगी संगीता जी, हमारे बीवी बच्चे अनाथ हो जाएंगे लेकिन अगर तुम मेरा मैडम को जाकर बताओगे, तो वो बचाएंगे न तुमको संगीता जी, मैडम के कबजे से कोई किसी को नहीं बचा सकता तिवारी जी, फिर सच कैसे बता चलेगा? उसब हमको नहीं बता, हम तो बुरी तरीके से फच गए, हम तो यहाँ से भाग जाना चाहते हैं, संगीता जी जाओ, लेकिन सब कुछ मीरा मैडम को बता के जाना नहीं संगीताजी, उनको बताने जैसा कुछ नहीं है हमारे पास तिवारी जी, ये सब कुछ हम धननजय साप के लिए कर रहे हैं न लेकिन संगीता जी हम जो कर रहे हैं वो अपने बीवी बच्चों के लिए कर रहे हैं आप प्लीज हमें बख्ष दीजिए हमें इस जमेले में नहीं पढ़ना अब तिवारी जी आप गलती कर रहे हो अगर आप सच नहीं बोलोगे तो तो ये सब कुछ ऐसे ही चलता रहेगा कितने दिन ऐसे डर डर के जीओगे किसी का छुटकारा नहीं होगा इस में से समझ रहे हो आप मेरी बात आपको जो भी कुछ पता है वो मीरा मैडम को जाके बताओ जो भी पता है सच वो सब जाके बताओ उनको सुन रहे हो आप मेरी बात रानी उस तीवारी को क्यों छोड़ दिया तुमने शान्त हो जाओ शरत क्यों शान्त हो जाओ मैं तुम समझ भी रही हो इसमें कितना बड़ा रिस्क है हाँ मैं समझ रही हूँ क्या समझ रही हो तुम हाँ वो दुबारा मेरा के पास जा सकता है या पर पुलिस के पास भी जा सकता है फिर क्या करेंगे हम लोग अरे तो क्या फिर उसे जान से मार डाले? हाँ, दूसरा कोई इलाज नहीं है, रानी शरत मैंने उसे पूरी तरह से डरा दिया है वो ऐसे हिम्मत दोबारा नहीं करेगा संगीता को भी डराया था तुमने, क्या हुआ? उसने अपनी हरकते बंद की? उल्टा उस तिवारी को मीरा के पास भेज दिया, उसने इसका मतलब वो भी मीरा के कॉन्टैक्ट में है तिवारी को अपनी तरफ करने की कोशिश कर रहे हैं वो लोग फिर संगीता को क्यों छोड़ दिया? क्यों नहीं मार डाला उसे? रानी, संगीता पर पुलिस की नजर थी तुमने ही ग्रफतार करवाया था ना? वो भी मुझसे भी न पूछे? अरे हाँ, शरत परब मुझ पर गुस्सा करके क्या फाइदा? मेरा इतना ही क्याना है कि तिवारी को छोड़के तुमने बहुत बड़ी भूल की है शरत थोड़ा दिमाख शान्त रखो यो अच्छानक क्या हो जाता है तुम्हे? सुनो, तिवारी अभी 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 उस मीरा और गायतरी को मिलके आया है अगर आज वो मर गया आना तो ये दोनों तुरंट पुलिस के पास चली जाएंगी और शक हम दोनों पर आ जाएगा फिर से पूछ ताज एक जूट छपाने के रिए दुसरा जूट बोलना पड़ेगा इसलिए कह रही हूं और शरत हर किसी को नहीं मार सकते हम वरना एक दिन ऐसा आएगा जब सारे संदिक्त मर जाएंगे और सिर्फ हम दोनों बचेंगे पुलिस हमें ही गिरफतार कर लेगी मुझे लगी रहा था कि दिवारी कोई ना कोई करबर जरूर करेगा सच कहा मुझे भी ऐसा ही लगाता कि पैसे से उसका मूव अंध होगा पर वो तो सबसे डर्पुक निकला अब हमें कोई अलग प्लान करना पड़ेगा हम दोनों को समझ लेना जाही कि दिवारी अब हमारे साथ नहीं है हम दोनों अकेले हैं मतलब मतलब मीरा और गायतरी ने उसे हमारे खिलाफ करने की कोशिश की तो अब हम ही पुलिस को बता देते हैं मतलब अगर वो तिवारी हमारे काम नहीं आ रहा तो वो मीरा को भी मदद नहीं कर सकता कभी कभी तुम्हें कंट्रोल करना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है चलो अब उस आजेट हाकुर को फोन करते हैं ये इनसान तो फोन ही नहीं उठाता फिर से करो नहीं उठाएगा तो फिर उनकी टीम में जो लोग हैं उसमें किसी एक को करो उस मेमाने का नंबर तो था मेरे पास है तो फिर फोन करो हेलो कौन बोल रहा है मैं मिस्स मेमाने बोल रहे हूँ आप कौन मैं रानी सर्देसाई बोल रही हूँ दरसल मैं मिस्टर आजेट हाकुर से बात करना चाहती हूँ एक्चली वो मेरा फोन रिसीव नहीं कर रहे हैं तो मैंने इस नंबर पर कॉल किया इस वक्ट देवर जी घर पर नहीं है और मेमाने बाहर गये है मैं देवर जी के घर पर ही हूँ और आपका कोई संदेश है क्या मैं पहुचा दूंगी उन तक क्या आप जानती है मिस्टर अजय थाकुर कब तक आएंगे हमें भी कुछ पता नहीं है हम भी उनी की राह देख रहे हैं नहीं मतलब उनकी आई की तब्यद ठीक नहीं है इसलिए मैं भी यही पर हूँ हम उनके पोडोस में रहते हैं ओ क्या हुआ है उनकी मा को रानी जी उनकी आई की तब्यद बहुत सीरियस है डॉक्टर ने कहा है कि उनके खुन में गाठे पड़ गई है जल्से ऑपरेशन करना होगा नहीं तो पेशेंट जिन्दा नहीं बचेगा ओ माइ गॉड तब्यद ज्यादा सीरियस है हाँ ना बहुत सीरियस है जी भी इसी टेंशिन में है आई की तब्यद, हॉस्पिटल, सब अकेले मैनेज करना बहुत मुश्किल है उनके लिए अच्छा, आपका कोई काम था उनसे? हो गया हाँ? I mean, अब हो जाएगा कोई बात नहीं, मैं बात में फोन करती हूँ जी, ठीक है क्या हुआ? जब हुआ वो बहुत अच्छा हुआ मतलब? हर दाव हम ही जीत रहे हैं शरत अब तुम चिंता मत करो मैं देख लूँगी रानी कॉन ड़ा फोन पर? हाँ? रानी जल्दी से कोई अच्छी ख़बर सुनाओ मुझे उस दिवारे मेरा दिमाग खराब करती है अरे? इतने इंपेशन क्यों हो रहे हो आजकर? रानी देखो हमको जल से जल इससे बाहर निकलना ही होगा चाहे किसी भी तरह सोचा था कि कोई अच्छा इंसान हमारी साइड में आएगा और काम बन जाएगा पैसे देकर उसका मूँ बन कर देते और सारा मा लेकर यहां से निकल जाते पर नहीं हमारी कुंडली में लिखा था वो अजय ठाकुर वह इसे सारा खेल गरबड हो गया शरत एक पल में सारा माहूल बदल जाता है इतने दिनों से जो लग रहा था कि नहीं हो पाएगा वो अभी सिर्फ एक फोन से हुआ मतलब मतलब अजय ठाकुर की मा की तबियत बहुत सीरियस है कुछ ब्लॉकेजस वकिरा बनने हैं शायद अरे रानी उस बुडिया की मौत से हमें क्या फाइदा होगा नहीं नहीं उसकी मौत से हमें कोई फाइदा नहीं होने वाला पर उसके जिन्दा रहने से होगा क्या बूल रही हो तुम शरत बहुत सीधी बात है अजय ठाकुर की मा के ओप्रेशन का सारा खर्च हम लोग उठाएगे पागल होगी हो तुम तुमसे सीधे मू बात नहीं करता है वो और वो इनसान हमसे पैसे लेगा वो भले ही ना ले हम दे देंगे शरत अगर निवाला ऐसे ना खा पाए तो ऐसे खाना चाहिए बस पेट भर जाना चाहिए उस अजट हाकुर का मू हम पैसों से या किसी और से बन नहीं कर पा रहे ना तो फिर हम अपनी अच्छाई दिखाकर उसका मू बन कर देंगे आखिर उसकी मा की जिन्दगी का सवाल है अगर हमने मदद की तो शायद बच जाएगी वर ना